हेलो मेरे नाम है संचेत और आप देख रहे है टेग बार और MIA2 नहीं आ रहा सॉरी MIA2 अभी नहीं आ रहा बट सिला में पहले लीक्स देखने को मिल जाते कि इस फोन में हमें क्या मिलेगा अगर आप जानना चाहते तो मेरे साथ बने रहे हैं तो बिना किस दिरी के शीर्स देखो भाई जो हमारे मोटरोला के फोन होते हैं लोग उनको जेनरली इसली खरीटे क्यों में स्टॉक एंड्रोड देखने को मिलता और बहुत ही स्मूध प्रवाद बिखने को मिलता है तो मार्केट में जो है विराइटी हो जाएगी और लोग कोई भी चूस करेंगे और जाज-जादा फोन बिकेंगे तो में बिखेंगे इनकी यह स्ट्राटेजी हो और हमें इसमें स्नाइब्रगन 660 मिल जाए यह मेरा आइडिया है बाकि 4G RAM और 64G storage तो बहुत जादा कॉमन हमें हर एक में चाहिए यह चाहिए बाकि मेरी last demand यह कि यह नौच मत देना बहुत ही irritating है यार वो चलो बात करते हैं माई A2 के कैमरे के बारे में हम इसमें देखने को मिल सकता है 20 प्लस 8 Megapixel का रेर कैमरा और 20 Megapixel का प्रेंट कैमरा सच में शाओमी 20 प्लस 8 Megapixel का काम क्या है यह तो आने के बाद ही पता लगेगा बाकि मेरे साब से 20 Megapixel का फ्रेंट कैमरा लॉजिकल है क्योंकि Redmi Note 5 Pro में हमें सेम देखने को मिला था बट कार इस बारे लोग अपनी image processing सुदार ले है front camera की चलो बात करते हैं MI-E2 की design के बारे में हमें इसका back panel जो है देखने को मिलेगा पूरी aluminum body वाला और बीचवा में मिलेगा fingerprint scanner और हमारा camera होगा वो वर्टिकल होगा iPhone 10 की तरह और पीछे जोगा नॉर्मल सी MI की branding मिलेगी और हमारा front में होगी हमारी 18-9 display मेरे साब से ओविस डिजाइन हमें MI-E2 शायद ऐसा ही देखने को मिले से लोग बात करते हैं MI-E2 के प्राइज और launch date के बारे में सबसे पहले हम आपको बताता हो कि MI-E2 अभी नहीं आ रहा आप Redmi Note 5 प्रो खरीड लोगर आपको अर्जेंटली कोई phone चाहिए फिर आप Moto G6 Plus के लिए वेट कर सकते क्योंकि वह phone भी बहुत ही अच्छा होने वाला है बाकी मापको पता दो कि हमारा MI-E1 जो है सब्टेंबर में आया था और कम से कम एक साल तो लगता है कि एक नया variant निकालने में पर लीक्स के साब सब बताऊ कर दो लगता है